ओम घृणी सूर्य आदित्य, ये सूर्य का मंत्र है, आप सभी लोग जानते ही हैं। इस मंत्र और सूर्य के बारे में जानकारी देने के लिए आज से अच्छा दिन क्या हो सकता था। 2018 में आपकी जिंदगी में बड़े से बड़े संकट को दूर करेंगे सूर्यदेव। सूर्यदेव को प्रसन्न करना बहुत जरूरी है और आज ही इस पर बात होगी। आज जानिएगा कैसे सूर्यदेव की पूजा करके, मंत्र जाप करके, यंत्र स्थापित करके आपका सम्मान बढ़ेगा, आपकी जिंदगी से कष्ट दूर होंगे। साथ ही आपका सूर्य अर्घ का तरीका और सूर्य को अर्घ देने का लाभ भी बताऊंगी। आज मैं पांचों महा उपाय सूर्यदेव से जुड़े हुए बताऊंगी ताकि आपका कल्याण हो सके। तो पहला महा उपाय ध्यान से सुनिए। क्या आप मान सम्मान चाहते हैं? रोज सच्चे दिल से सूर्य देवता की पूजा करें, सूर्य को अर्घ दें और मंत्रों का जाप करें। सूर्य मान सम्मान का कारक ग्रह है। मान सम्मान पाने के लिए इन मंत्रों का जाप करें। ओम सूर्याय नमः, ओम आदित्याय नमः। आसमान में चमकता सूर्य आपकी जिंदगी को प्रभावित करता है। सूर्य की चाल आपकी चाल बनाता है या बिगाड़ता है। आज मैं आपको नाराज सूर्य के लक्षण बताने जा रही हूँ। अगर सूर्य आपसे कुपित रहा है, मतलब नेगेटिव रहा है, आपकी लाइफ पर क्या असर पड़ता है, आपको क्या इसका इम्पैक्ट झेलना पड़ता है और कौन से उपाय कर कर हम नेगेटिव सूर्य को पॉजिटिव कर सकते हैं, सब बताऊंगी। सबसे पहले नाराज सूर्य के लक्षण समझिए। आंखों में पानी, सोते समय मुंह से लार गिरना, घर में सूर्य की रोशनी का रुकना, नमक खाने की इच्छा तेज हो जाना, ये सब लक्षण हैं तो समझिए आपका सूर्य कुपित है। उपाय, तुलसी में जल दें, पांच पत्ते रोज सुबह पांच काली मिर्च के साथ चबा कर पिए। घर में, शरीर पर, ऑफिस में तांबा धारण करें, तांबे के पात्र में रखा जल पिए, मदार की माला या बाजूबंद पहने। अब कुछ लक्षण जानिए। दूसरे से ज़्यादा गुस्सा आना, ब्लड प्रेशर बढ़ जाना, ज़्यादा एग्रेसिव होना, घर में धूप ज़्यादा लगती है, आंखों में गर्मी होती है, शरीर में गर्मी तेज़ होती है, कलह, झगड़े, विवाद होते हैं, ज़्यादा नमक पसंद नहीं होता। उपाय, शिव जी के मंत्रों का जाप करें, शिवलिंग पर जल चढ़ाएं, तीन पत्तों वाले तीन बेलपत्र का सेवन करें, चांदी पहने, घर में चांदी स्थापित करें, सिरहाने पानी रखें, दक्षिण की तरफ पैर और उत्तर की तरफ सिर करके सोना अशुभ है। गरम मसाले का सेवन ना करें, कोल्ड ड्रिंक और फास्ट फूड ना लें, स्फटिक की माला पहने, चांदी के मनके और मोती की माला भी ठीक रहेगी। और आपको कुछ अचूक उपाय बता देती हूँ, ये सब उपाय करेंगे तो सूर्य आपसे कभी भी नाराज नहीं होंगे। उगते सूर्य की उपासना करें, रोज सूर्य को तांबे के लोटे से जल अर्पण करें, साथ ही पीले रंग के चंदन से अर्घ दें और ग्यारह सूर्य नमस्कार करें। तुलसी के पौधे की सेवा करें, हर शाम घी का दीपक लगाएं। पांच गाय को सूर्य के समान रोटी बनाकर गुड़ के साथ हर रविवार को खुद हाथों से खिलाएं।
सदाचार का पालन करें, पत्नी को खुश रखें, पराई स्त्री से दूर रहें, वरना बहुत अनर्थ हो सकता है। इसके साथ साथ मुफ्त में किसी से कोई भी रत्न वस्त्र ना लें। सप्तम में यदि सूर्य हो तो अपनी मेहनत का खाएं, दान में दिया भोजन ना करें। अपने घर में हैंडपंप, बोरिंग, कुआं खुदवाएं। कभी चोरी ना करें, ना किसी को गलत सलाह दें। मांस और शराब को हाथ भी ना लगाएं, ना पिएं, ना किसी को पिलाएं। अगर गर्मी के दिनों में सूर्य के प्रकोप से कोई प्यासा दिख जाता है तो पानी पिलाएं। रविवार को बिना नमक का भोजन कर कर उपवास भी कर सकते हैं। यदि सूर्य नीच का है तो सूर्यास्त के बाद भोजन ना करें। नियमों का पालन करके आप लाइफ लॉन्ग खुश रह सकते हैं। सूर्य यज्ञ करवा सकते हैं और तो और खुद भी सूर्य का जाप कर सकते हैं। गायत्री यज्ञ भी किया जा सकता है। इतने सारे उपाय आपको बता दिए हैं, ये सब आपको और कहाँ पता चलेगा, सिर्फ यही बताया जाता है जिससे आपका जीवन सुधरता है। इसीलिए शो देखते रहें, अपनी लाइफ में कष्टों को दूर करें। जब साल भर सूर्य को प्रसन्न रखने की बात बता ही रही हूँ तो क्यों ना आपको सूर्य का मंत्र, सूर्य का यंत्र और सूर्य के दान की जानकारी भी दे दूं। आपके जीवन के बहुत सारे कष्ट तो खुद ब खुद दूर हो जाएंगे, बस आपको सही से उपाय करना है। सूर्य वस्तुओं के दान और स्नान के उपाय। कुंडली में सूर्य से अनिष्ट हो रहा है तो स्नान करते समय जल में खसखस या लाल फूल या केसर डालकर स्नान करना शुरू कर दें। खसखस, लाल फूल या केसर ये सभी वस्तुएं सूर्य की कारक वस्तुएं हैं और सूर्य के उपाय करने पर अनिष्ट से बचाव भी होता है और बीमारी से लड़ने की ताकत भी आती है। सूर्य की वस्तुओं से स्नान करने पर सूर्य की वस्तुओं के गुण शरीर में प्रवेश करते हैं और शरीर में सूर्य के गुणों में वृद्धि होती है। सूर्य की वस्तुओं से स्नान करने के अलावा सूर्य की वस्तुओं का दान करने से भी सूर्य के अनिष्ट से बचा जा सकता है। सूर्य की दान देने वाली चीज़ों में तांबा, गुड़, गेहूं, मसूर की दाल की जा सकती है। ये दान हर रविवार या सूर्य संक्रांति के दिन किया जा सकता है। सूर्य ग्रहण के दिन सूर्य की चीज़ों का दान करना फायदेमंद रहता है। उपाय में सभी चीज़ों के दान एक साथ भी किया जा सकता है। दान करते समय चीज़ों का वजन अपने हिसाब से रखिए। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा भारी भरकम चीज़ों का दान करें। मन में श्रद्धा होनी ज़रूरी है। अब आपको सूर्य का मंत्र और उससे जपने का तरीका बता रही हूँ। सूर्य के उपायों में मंत्र जाप भी किया जा सकता है। सूर्य के मंत्रों में ओम घृणी सूर्य आदित्य मंत्र का जाप किया जा सकता है। इस मंत्र का जाप रोज किया जाना चाहिए और हर रविवार के दिन ये जाप करना विशेष रूप से फलदायी होता है। सूर्य से संबंधित काम जैसे हवन में भी इस मंत्र का जाप करना अच्छा रहता है। अब आज का दूसरा महा उपाय जानिए। क्या जीवन में सुखी सुख चाहते हैं? तो रविवार को बरगद के पेड़ पर हल्दी से स्वास्तिक बनाकर घर में रखें। रविवार को धन संबंधित कार्य ना करें, दरिद्रता आएगी। रविवार पर सूर्यदेव पर जल चढ़ाएं। रविवार को गरीबों की मदद करें। आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें।
आपको तो मालूम ही है कि यंत्र कितने काम के होते हैं, और अगर मैंने आपको सूर्य यंत्र के बारे में ना बताया तो फिर क्या बताया। चलिए इस बारे में भी बता देती हूँ। आपको यंत्र की तस्वीर साइड में दिखेगी। सूर्य यंत्र की स्थापना करने के लिए सबसे पहले तांबे के पत्र पर या भोजपत्र पर विशेष परिस्थितियों के में कागज पर सूर्य यंत्र का निर्माण किया जाता है। सूर्य यंत्र के समान आकार में नौ खाने बनाए जाते हैं। इसमें निर्धारित संख्याएं जैसे आप देख रहे हैं लिखी जाती हैं। ऊपर की तीन संख्याओं में सिक्स वन एट लिखा जाता है अलग-अलग खानों में, ऐसे जैसे आप देख रहे हैं। सेंटर की लाइन में सेवन फाइव थ्री संख्याओं में लिखा जाता है सेवन फाइव थ्री, लास्ट लाइन में टू नाइन फोर लिखा जाता है। यंत्र की संख्याओं की विशेषता यह है कि इसका जो टोटल है ये किसी भी तरीके से करेंगे तो फिफ्टीन ही आता है। ये एक उपयोगी यंत्र होता है जिससे पूजन द्वारा सूर्य शांति प्राप्त होती है। सूर्य को अर्घ देने की महिमा अपरंपार है। हमारे त्योहार और रोज की जिंदगी में सूर्य को अर्घ देना बेहद शुभ माना जाता है। तो चलिए सूर्य को अर्घ देने का सही तरीका और अर्घ में होने वाले फायदे के बारे में आपको बता देती हूँ। महाभारत में कथा है कि कर्ण रोज सूर्य की पूजा करते थे और सूर्य को जल का अर्घ देते थे। सूर्य की पूजा के बारे में भगवान राम की कथा भी मिलती है कि वो हर दिन सूर्य की पूजा और अर्घ किया करते थे। शास्त्रों में भी ये कहा गया कि हर दिन सूर्य को जल देना चाहिए। बहुत से लोग इस नियम का पालन भी करते हैं, लेकिन इस नियम जिन्होंने जानकर सूर्य को जल दिया उनके जीवन में उनको बहुत फायदा मिला। सूर्य को आत्मा का कारक बताया गया है। हमेशा सूर्य को जल देने से आत्मशुद्धि, आत्मबल प्राप्त होता है। सूर्य को जल देने से आरोग्य लाभ मिलता है। सूर्य को नियमित जल देने से सूर्य का प्रभाव शरीर में बढ़ता है और आपको एनर्जेटिक बनाता है। ऑफिस में इसका आपको लाभ मिलता है। जिनकी नौकरी में परेशानी चल रही है वो नियमित सूर्य को जल देना शुरू करेंगे तो अधिकारी से सहयोग मिलता है और मुश्किलें दूर होती है। सूर्य को जल देने के नियम के बारे में कहा जाता है कि सूर्य को स्नान के बाद तांबे के बर्तन में जल अर्पित करें। सूर्य को जल देने से पहले जल में चुटकी भर रौली, लाल चंदन मिलाएं और लाल फूल के साथ जल दें। सूर्य को जल देते समय सात बार जल दें। इसके साथ सूर्य मंत्रों का जाप करें तो विशेष रहता है। संभव हो तो इस दौरान लाल कपड़े धारण करें। आज का तीसरा महा उपाय जानने का वक्त आ गया है। क्या ताकतवर बनना चाहते हैं, मजबूत होना चाहते हैं? रविवार को सूर्य की पूजा और मंत्र का जाप से आदमी निडर और बलवान बनता है। सुबह स्नान करके वस्त्र पहनकर सूर्यदेव को नमस्कार करें। तांबे के बर्तन में ताज़ा पानी भरकर सूर्यदेव को लाल चंदन का लेप लगाकर कुमकुम, चमेली, आग कनेरी के फूल अर्पित करें और ओम सूर्याय नमः का जाप करते हुए सूर्यदेव को जल चढ़ाएं। चलिए बात करते हैं आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप की।
वास्तु के जरिए भी आप अपने सूर्य को मजबूत कर सकते हैं। अगर आपका सूर्य कमजोर है, मैंने आपको लक्षण बता दिए, इसको मजबूत करने के लिए अपने घर की पूर्व दिशा को साफ रखें। यहाँ से सूर्य की रोशनी आती हो तो बहुत अच्छा, अगर नहीं आती हो तो परेशान ना हो। ज़मीन से सात फीट ऊपर, क्योंकि सूर्य की सात किरणें होती हैं, सात फीट ऊपर एक कॉपर का तांबा, उसका धातु होता है सूर्य का, एक तांबे का सूर्य दीवार पर लगा लीजिए। और अगर ये आप कॉपर की कील में लगाते हैं तो और भी अच्छा। ये करने से भी आपका सूर्य बलशाली हो जाता है। जब सूर्य की बात हो ही रही है तो क्यों ना आपको सूर्य की हानिकारक किरणों से बचने वाली ब्यूटी टिप भी दिखा दें।
आज हम बात करेंगे कि चाहे गर्मियाँ हों चाहे सर्दियाँ हों, तो कैसे कैसे अलग अलग स्ट्रोक्स या अलग अलग तरह के टैनिंग के बाद आप अपनी स्किन की केयर कर सकते हैं और किस तरह से आप प्रिवेंशन ले सकते हैं। तो अगर आपको पता है कि आपकी स्किन सेंसिटिव है, आपकी स्किन के ऊपर टैनिंग बहुत जल्दी आ जाती है या ब्लैमिशेस आ जाते हैं, फ्रैकल्स आ जाते हैं, तो छोटी-छोटी टिप्स को आपको अपनाना चाहिए ताकि आपकी स्किन लॉन्ग टर्म में आपके साथ फ्रेंडली रहे, यंग बनी रहे, ग्लोइंग बनी रहे। तो सबसे पहली टिप जो होती है, आप अपने स्किन टाइप को पहचानें कि आपकी स्किन ड्राई है, ऑयली है, पिंपल प्रोन है, मैच्योर स्किन है, रिंकल्ड है, सेंसिटिव है, and accordingly choose a good sunscreen. Sunscreen को आप जेल बेस में भी ले सकते हैं, ऑयल बेस में ले सकते हैं, क्रीम बेस में ले सकते हैं, बट मेक श्योर कि उसके अंदर जो एस पी एफ है यानी कि सन प्रोटेक्शन फैक्टर जो है वो मिनिमम, अगर आप इंडिया में रहते हैं या दिल्ली के आसपास के एरिया में रहते हैं तो वो मिनिमम थर्टी टू फोर्टी परसेंटेज होना चाहिए। और उसकी जो बेसिकली लाइफ होती है किसी भी सनस्क्रीन की, आपने एक बार लगाया तो मेक श्योर कि उसको लगाने के कम से कम 20 मिनट बाद ही आप सन में जा रहे हो, क्योंकि उसको आपकी स्किन में पेनिट्रेट करने और स्किन के ऊपर एक कवरिंग शील्ड बनाने में 15 से 20 मिनट लग जाते हैं। आप किसी भी एज ग्रुप के हों, अगर आप यंग हैं या आप मैच्योर स्किन में हैं या रिंकल्ड, या हो सकता है आप फिफ्टी सिक्सटीज़ में भी हों, धूप हर स्किन के ऊपर सेम हार्म इफेक्ट्स करते हैं। तो जैसे इनकी स्किन है, जैसे अगर आप सपोज धूप में ज़्यादा जाते हैं तो यहाँ फोरहेड के ऊपर जैसे थोड़ा टैनिंग आनी शुरू हो चुकी है, यहाँ पर चीकबोन्स के ऊपर भी हल्का हल्का सा लग रहा है कि फेस का और बॉडी के कॉम्प्लेक्शन में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस आना शुरू हो गया। एज यू कैन सी यहाँ पर रेडनेस है, थोड़ा सा टैनिंग है, जबकि बॉडी का कॉम्प्लेक्शन बहुत फेयर है। तो ऐसे केसेस के अंदर आपको छोटी-छोटी चीज़ों का ध्यान रखना है, जैसे कि मैंने बताया सनस्क्रीन। इसके अलावा अगर आप चाहें तो आप एक एलोवेरा जेल ज़रूर रखें अपनी किट के अंदर। आप मॉर्निंग में भी लगा सकते हैं, घर पे हैं तब भी लगा सकते हैं, रात को सोते हुए भी लगा सकते हैं। जो एलोवेरा जेल होता है वो आपकी स्किन के अंदर जो सन डैमेज है उसको क्योर करने में काफ़ी हेल्प करता है। इसके अलावा ग्लिसरीन एक ऐसा प्रोडक्ट होता है जो कि आपके स्किन को धूप के प्रभाव से तो बचाता ही बचाता है, आपकी जो बेसिकली स्किन के अंदर सन टैनिंग होती है उसको बहुत डीपली पेनिट्रेट होने से भी रोकता है। तो चाहे आप अच्छा ग्लिसरीन वाला सोप यूज़ कर सकते हैं और चाहे तो आप ग्लिसरीन को डायरेक्ट भी लगा सकते हैं अगर आपकी स्किन पे एक्ने की प्रॉब्लम नहीं है तो। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो कि आपकी किट में बहुत ईजिली रह सकती हैं। इसके अलावा अगर आप देखते हैं तो जो सब्जियों के अंदर अगर आप नोट करें तो जैसे कच्चा आलू है, खीरा है, ये ऐसी चीज़ें हैं जो कि आपके फेस के ऊपर से टैनिंग को हटाने के लिए काफ़ी हेल्प करता है। अगर आप फ्रूट्स की बात करते हैं तो खरबूजा एक ऐसा प्रोडक्ट होता है बेसिकली जो आपके फेस पे किसी भी तरह की मेलानिन ब्लॉकेज को स्मूदन इन और स्मूथ आउट करने में काफ़ी हेल्प करता है। तो अगर आप खरबूजे का पैक लगाते हैं तो भी आपकी स्किन के ऊपर जो टैनिंग है वो बहुत जल्दी हटने शुरू हो जाती है। खाली फेस का ही नहीं, आपके ईयर्स का, आपके फ्रंट नेक का, आपके बैक नेक का, आपके हाथों का, अगर आप शॉर्ट ड्रेसेस पहनते हैं तो आपके लेग्स का भी ओवरऑल कॉम्प्लेक्शन सेम रखने के लिए आपको धूप से काफ़ी काफ़ी केयरफुल रहना चाहिए। आप जब धूप में जा रहे हैं अपनी पूरी बॉडी के लिए आपको सनस्क्रीन रिकमेंडेड रहता है हाईली। इसके अलावा अगर आप खाने पीने में भी ध्यान दें, अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सन स्ट्रोक प्रोन है तो खाने पीने में जितना हो सके कैफीन का कम यूज़ कीजिए। जितने ज़्यादा हो सके जो रसायन आई मीन केमिकल्स की दवाइयाँ होती हैं या केमिकल प्रोडक्ट्स होते हैं वो आपकी स्किन को और सेंसिटिव बना देते हैं। इन केसेस के अंदर अगर आप ज़्यादा जैसे नारियल पानी पीते हैं, छाछ पीते हैं, लस्सी पीते हैं, गन्ने का जूस पीते हैं, जिनके अंदर बेसिकली नेचुरल इंग्रेडिएंट्स होते हैं, नेचुरल प्रोटीन्स होते हैं, नेचुरल मिनरल्स होते हैं, वो आपकी स्किन को अंदर से ही काफ़ी इम्यून बना देते हैं और स्ट्रॉन्ग बना देते हैं किसी भी तरह के डैमेज को काउंटर करने के लिए। तो मेक श्योर कि आप अंदर से भी खाने पीने में अपने लिक्विड फ्लूइड डाइट के अंदर, स्प्राउट्स के अंदर, फ्रूट्स के अंदर पूरा ध्यान दे रहे हैं और एक्सटर्नली लगाने के लिए भी आप अपने सनस्क्रीन के ऊपर, इवन सन प्रोटेक्शन क्रीम्स के अंदर भी काफ़ी वैरायटी है, सन प्रोटेक्शन पैक्स भी हैं। आप चाहें तो रेगुलरली डेली बेसिस पे एक अच्छा पैक लगा सकते हैं जो कि आपको टैनिंग से बचने में हेल्प करे। इस तरह की छोटी छोटी चीज़ों को, टिप्स को आप अपना सकते हैं और अपने स्किन को glowing, young and beautiful long time तक रख सकते हैं।
जानते हैं आज का चौथा महा उपाय। क्या मनचाही मुराद पूरी करना चाहते हैं? सूर्य देवता को जल चढ़ाने के साथ ही आरती उतारें और प्रसाद चढ़ाएं। सूर्य की पूजा करना बड़ा ही फलदायी होता है। सूर्यदेव को पंचदेवों में प्रमुख देवता माना जाता है। सूर्य की उपासना से ज्ञान, सुख, सेहत, पद, सफलता मिलती है। रोज पूजा करने से आस्था और विश्वास पैदा होता है। फेसबुक पर रियंका जैन ने हमारे साथ अपनी समस्या शेयर की है। बेसिकली रियंका काफ़ी समय से हेल्थ प्रॉब्लम फेस कर रही हैं और उनकी हेल्थ में उनको कोई सुधार नहीं दिख रहा, जिसके उपाय जानना चाहती हैं। डॉक्टर को दिखाएं, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। एक डॉक्टर से आराम नहीं आ रहा है तो दूसरे डॉक्टर को दिखाएं। इसके साथ डेली अपने पैर के तलवों को कुछ देर के लिए नमक वाले पानी में भिगोएं, फिर इस पानी को ड्रेन में डाल दें, घर के नाली में डाल दें या जो भी ड्रेनेज का सिस्टम है वहाँ डाल दें। इसको 44 डेज कंटिन्यू करें, आपको आराम मिलेगा।
एंटरटेनमेंट की बात बाद में, जरा अपने कल को संवार लीजिए। क्या करना है कल मेष से मीन राशि वालों को, जानिए। मेष राशि वाले कल गणपति जी की पूजा जरूर करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 66%। वृश्चिक राशि के लोग माँ के साथ थोड़ी देर बैठें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 70%। मिथुन राशि वाले लोग सुबह टहलने जाइए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 67%। कर्क राशि के लोग सूर्य को प्रणाम करें। किस्मत साथ दे रही है आपका 65%। सिंह राशि के लोग मजाक का बुरा ना माने। भाग्य साथ दे रहा है आपको 60%। कन्या राशि के लोग मीठा कम खाइए। लक सपोर्ट कर रहा है आपको 55%। तुला राशि के लोग सुबह भजन सुने। भाग्य साथ दे रहा है आपका 69%। वृश्चिक राशि के लोग विरोधियों से सतर्क रहें। लक सपोर्ट कर रहा है आपको 58%। धनु राशि के लोग मंदिरों में श्रृंगार का सामान दें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 60%। मकर राशि के लोग हाथों की एक्सरसाइज करें। किस्मत साथ दे रही है आपका 68%। कुंभ राशि के लोग पेट का ध्यान रखें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 52%। मीन राशि के लोग घर के बुजुर्गों की बात मानें। लक सपोर्ट कर रहा है आपको 66%। अब सूर्य देवता से जुड़ा आज का पांचवा महा उपाय जान लीजिए। क्या नौकरी की परेशानी दूर कराना चाहते हैं? सूर्य को नियमित जल देने से सूर्य का प्रभाव शरीर में बढ़ता है और ये आपको एनर्जेटिक बनाता है। ऑफिस में आपको इसका लाभ मिलता है। कल है सोमवार। वैसे तो कल साल का दूसरा सोमवार है, लेकिन क्योंकि हमने साल के पहले दिन लक्ष्मी जी की बात की थी, इसीलिए कल शिव जी की बात होगी। महादेव की कृपा मिलेगी, इसके बिना तो आपका साल अच्छा नहीं हो सकता। तो कैसे महादेव आपके संकटों को दूर करेंगे, इसलिए कल शो देखना बहुत ज़रूरी है। तो कल मिलते हैं, ख्याल रखिए। Bye bye, take care.